Hi friends, welcome to the channel. ये पहला vlog है मेरा और ये बहुत ही स्पेशल है क्योंकि हम चार साल के बाद इंडिया जा रहे हैं। बीच में कोरोना आ गया और then we had a very very special, हमारी बेटी पैदा हुई, अभी एक साल की हो गई है, अभी तक परिवार वालों से किसी से भी नहीं मिली है। तो ये इसका पहला विजिट है और दशहरा और दिवाली का भी अवसर है, तो बहुत सारे फैमिली मेम्बर से मिलना होगा, बहुत सारे बातें होंगी और ये सब आप तक पहुंचाया जाएगा और आप इसके थ्रू देख पाएंगे कि होता क्या है जब हम लोग अपने परिवार वाले और रिश्तेदार वालों से दूर रहते हैं, हम लोगों ने क्या मिस किया, क्या चीज़ें अनोखी हुई, ये सब आपको पता चलेगा। तो देखते रहिए इस चैनल को। पैकिंग जैसे कि आप देख सकते हो पूरा हो चुका है। और my baby, we are going to India, are you excited? ये Maya baby will attend Durga Puja in Kolkata. What a great time we will have, baby. कितना अच्छा रहेगा बेबी, कितने सारे खाने मिलेंगे। पैकिंग दिखाता हूँ आप लोगों को। ये है एक बड़ा सूटकेस जो चेक इन में जाएगा और ये जो बैग है ये हमारे साथ हैंड बैगेज में जाएगा। बेबी का एक छोटा सा बैग है, ये भी हैंड बैगेज में जाएगा। और कार्टन बॉक्स आप देख रहे हो, ये कार्टन बॉक्स में पैकिंग चल रहा है और इसका मैं अलग से वीडियो बना के बताऊंगा कि इसके फ़ायदे क्या हैं, क्योंकि जब इंडिया से हम वापस आएंगे ना तो हमारे पास बहुत सारा सामान रहेगा और अगर सूटकेस में लेके आते हो तो आप ज़्यादा सामान भी नहीं लेके आ पाओगे। और एंड यहाँ आने के बाद स्टोरेज का बड़ा प्रॉब्लम है, तो ये इन सब से निपटने के लिए कार्टन बॉक्स, इस पर अलग से वीडियो बनेगा, ज़रूर देखना। ये भी ट्रॉलर हम लोग लेके जा रहे हैं और पैकिंग हो चुका है। और ये दो कार्टन बॉक्सेस, अभी कार्टन बॉक्स क्यों, इसका मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, फ़ायदे क्या हैं। और
ये देखो हमारी बेटी सो रही है घोड़े बेच के।
तो सुबह उठते ही बेड को बिल्कुल तैयार कर दिया है। एक बार बेड तैयार हो गया ना तो वापस आने के बाद ना एक स्ट्रेस कम रहता है। आते ही आपको सोना है, रेस्ट लेना है, तो आपको बेड बिल्कुल तैयार मिलता है। पर्दों को बंद कर दिया हर जगह। My baby बहुत खुश है। यस my baby, हम भारत जाएंगे बेबी। तो अभी गाड़ी पकड़ लिया है हम लोगों ने और एयरपोर्ट यहाँ से कितना देर दिखा रहा है एयरपोर्ट?
Twenty minutes.
Airport यहाँ से करीब,
Fourteen minutes.
तो अभी ऊबर कर लिया है और ऊबर हमको चौदह मिनट में पहुँचा देगा। हमारी बिटिया बैठ गई है, सामान जितने थे सब गाड़ी में आ गया ऊबर एक्सेल में। Yes, we are going to Dadu's place first and then to Tata.
Yeah. And the busiest as well. You have flights coming in every time. Is a country?
I think we have to take the right, right?
Yeah, I know the place. People from different culture, different background. You put them together as a country, and then you force a constitution on them. The constitution we are using in Nigeria is not the one the people say.
Baby airport पहुंच गए, लगेज को भी ले लिया है, अभी बस अंदर चलना है। ओके, पाँच साल से अगर कम का अगर आपका बच्चा है ना तो आप फैमिली वाले लाइन को पूछ लेना। यहाँ पे स्टाफ काफ़ी अच्छे हैं, हेल्प कर देंगे। यहाँ पे बहुत ज़्यादा भसड़ है, बहुत भीड़ है, आपको कुछ समझ में नहीं आएगा अंदर आओगे तो, क्योंकि पूछना पड़ेगा आपको, तो थोड़ा जल्दी आ जाना। अभी ये जो डब्बा लेके आए हैं ये बड़ा है डब्बा, तो इसको ओवर साइज़ वाले में जाके देना होगा। ये वाला जो गेट है ये इंटरनेशनल के लिए, देखो ग्लोब बना हुआ है।
Only the spicy one. What is that one? Uh, that one.
Mm, easy. Good job.
खूबसूरत। ऐसे ही ऑन करके रखो थोड़ी देर रखो। ये वैसे लेफ्ट राइट भी कर सकते हैं। इधर रखना फोर के में।
ज्यादा नहीं रखने का, ज्यादा नहीं रखो।
हाँ ऐसे ही रखो, आपकी मर्जी है। आगे क्लोजअप भी ले सकते हो। देखो
नहीं ठीक है,
उधर चलो, थोड़ी देर में गायब हो जाएगा।
बंद कर दो।
नहीं नहीं चलो,
नहीं उल्टा हो रहा है इस एयर एयरक्राफ्ट उल्टा हो।
आप आप करो।
ओ ये आ रहा है, विंग आ रहा है। थोड़ा आगे बढ़ो।
स्माइल देखो माया बेबी का, ये एंजॉइंग। मम्मी कितना अच्छा वीडियो लिए बेबी, वाह।
ये रिम दिख रहा है, थोड़ा घुमाओ। ग्लास का फ्रेम दिख रहा है।
Welcome to Bharat. Bharat आने का ना एक अलग ही emotion है जो वर्ड्स में बोलना बहुत मुश्किल है। प्रोसेस अभी तक बहुत सिंपल रहा है, मैं एक एक करके बताऊंगा। पहले लगेज कलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि लगेज काफ़ी मिसप्लेस हो रहा है, ऐसा सुनने में आया है। ये तो सूटकेस का भूत बना के भेजा हुआ है, देखो वो डब्बा हमारा ही है ना, दूर से दूर से पता चल रहा है हैं? दोनों डब्बे आ गए। ये देख रहे हो पैकिंग जो हमने Toronto में किया था, बिल्कुल मस्त टाइप, बिना किसी खरोच के यहाँ पहुँच गया है कलकत्ता। माया बेबी कैसा लग रहा है कलकत्ता?
अभी समझ नहीं आ रहा है कहाँ पे। डे टाइम होगा थोड़ा समझ में आएगा।
अभी वो नींद में है।
दमदम पार्क के पास करता है।
ये टाइम दिख रहा है आपको साढ़े आठ बजे और हमारी बेटी जो है, माया बेबी कैसा लग रहा है आपको कलकत्ता आके? अच्छा लग रहा है? शॉप बिल्कुल बिल्कुल। शॉपिंग के लिए चलोगे? दादू जो है अभी शॉपिंग में जाने वाले।